इस वीडियो में आपको इस पाठ में आए प्रश्नों के लिखित उत्तर मिलेंगे। नमस्कार सभी को, hindi_Kalakendra में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब बच्चों इसके अभ्यास प्रश्नों को देखते हैं। अध्यापक के कक्षा में आने पर आप किस प्रकार अभिवादन करते हैं? अध्यापक के कक्षा में आने पर हम खड़े होकर सुप्रभात, प्रणाम, गुड मॉर्निंग कहते हैं। तरुण ने अच्छे नागरिक का दायित्व कैसे निभाया? तो तरुण ने बुजुर्ग को बस में बैठने के लिए स्थान देकर अच्छे नागरिक का दायित्व निभाया। प्रदेश में बिजली संकट पैदा होने के क्या कारण हैं? प्रदेश में बिजली संकट पैदा होने के कारण अत्यधिक बिजली की खपत, बिजली की लगातार बढ़ती मांग, पुराने ढंग की बिजली वितरण प्रणाली और एक हमारा बिजली का व्यर्थ में दुरुपयोग करना। पानी को व्यर्थ बहने से कैसे बचाया जा सकता है? पानी को व्यर्थ बहने से बचाने के लिए हमें जरूरत ना होने पर नल बंद कर देनी चाहिए। अच्छे नागरिक बनने के लिए कौन सी आदतों को अपनाना चाहिए? अच्छे नागरिक बनने के लिए निम्नलिखित आदतें अपनानी चाहिए। समय का पालन करना चाहिए। बस पर चढ़ते समय धक्का मुक्की न करना, अपने से बड़ों का आदर करना, सभ्य भाषा का प्रयोग करना, स्वच्छता का ध्यान रखना। हाँ या नहीं में उत्तर दें। हमें बड़ों का आदर करना चाहिए, हाँ या नहीं? हाँ। मोबाइल पर मित्रों से गप्पे हाँकनी चाहिए? नहीं। हाथ धोकर खाना खाना चाहिए? हाँ। नल को खुला छोड़ देना चाहिए? तो यहाँ पर क्या आएगा? नहीं। रोजाना दांत साफ करने चाहिए? हाँ। कूड़ा कूड़ेदान में डालना चाहिए? तो हाँ। आपकी बात, अपने स्कूल व आसपास को स्वच्छ रखने के लिए आप क्या करते हैं? अपने स्कूल व आसपास को स्वच्छ रखने के लिए हम कचरा हमेशा कचरा पात्र में ही डालते हैं। आप अपने घर में पानी व बिजली की बचत कैसे करते हैं? पानी की बचत के लिए जरूरत ना होने पर घर के सारे नल बंद रखते हैं। नहाने के लिए फव्वारे की बजाय बाल्टी से पानी का उपयोग करते हैं। और बिजली की बचत के लिए साधारण बल्ब की जगह एलईडी लाइट का ही प्रयोग करते हैं, जिससे बिजली की खपत कम हो। आवश्यकता न होने पर लाइट व पंखे बंद रखते हैं।
पाठ के अलावा और कौन-कौन सी अच्छी आदतें हैं जिनसे हम समाज का भला कर सकते हैं? तो अच्छी आदतें कुछ इस प्रकार की हो सकती हैं। पर्यावरण का बचाव करना, तो पर्यावरण का बचाव करेंगे तो भी हमारे समाज का भला होगा और हमारा भी भला होगा। अच्छे पड़ोसी बनना, कानून के नियमों का पालन करना, अपना आयकर समय पर जमा करवाना। और भी बहुत सारे काम हैं जो आप लिख सकते हो, जैसे दूसरों के अधिकारों का सम्मान करके, अपने आसपास साफ सफाई रखना और सरकारी संपत्ति को नुकसान न पहुंचाना। और भी बहुत सारी अच्छी आदतें होती हैं जिनसे हम अपने समाज का भला कर सकते हैं, तो वो आप लिख सकते हो। कोई ऐसी घटना बताएं जिसमें आपने किसी की मदद की हो। मदद करने के उपरांत आपको कैसा महसूस हुआ, तो ये घटना आप अपने हिसाब से सोचो और लिखो कि आपने किसी की मदद करी हो तो उस घटना को लिखना है और मदद करने के बाद आपको कैसा लगा वो लिखो। जैसे एक शाम को जब हम सब बच्चे अपने घर के पास खेल रहे थे, तब मुझे किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज़ सुनाई दी। मैं जब अपने दोस्तों के साथ उस तरफ गई तो मैंने देखा कि एक कुत्ते का पिल्ला किसी खाई से निकल नहीं पा रहा है और वह बहुत परेशान भी था। हम सब बच्चों ने मिलकर उसे बाहर निकालने के लिए काफ़ी कोशिश की, मगर उसे नहीं निकाल पाए। फिर मैंने खाई में उतरकर उसे गोदी में उठाकर बाहर निकाला। वह बहुत प्रसन्न हुआ और ये काम करने के उपरांत यानी करने के बाद मुझे बहुत अच्छा महसूस हुआ। मोबाइल के सदुपयोग व दुरुपयोग पर चर्चा करें। तो मोबाइल के फायदे भी हैं और नुकसान भी, तो वो क्या है वो आप लिखिए। जैसे सदुपयोग में, अच्छे उपयोग में किसी से बातचीत करने के लिए, इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए। अभी आप मेरा ये वीडियो भी तो मोबाइल के माध्यम से देख रहे हैं। मनोरंजन का साधन, फोटो, वीडियो आदि रिकॉर्ड करने के लिए, सुरक्षा उपकरण के रूप में, अलार्म और अनुस्मारक यानी रिमाइंडर के काम, ऑनलाइन पढ़ाई करने के लिए। और इसका दुरुपयोग, बहुत अधिक समय तक गेम खेलना, पूरे समय चलचित्र देखना, वाहन चलाते समय ध्यान भटकना, स्वास्थ्य समस्याएं, क्योंकि आप इसका ज़्यादा इस्तेमाल करोगे तो आपकी आंखों पर भी बहुत असर पड़ेगा, पैसे का नुकसान, यात्रा के समय ऊंची आवाज़ में संगीत से दूसरों को परेशान करना।
आपके घर में किस बल्ब का प्रयोग किया जाता है ये भी पता करें। किस बल्ब के प्रयोग से बिजली की बचत की जा सकती है। तो सबसे पहले तो आपको क्या देखना है कि आपके घर में कौन से बल्ब का प्रयोग किया जाता है। जैसे हमारे घर में एलईडी बल्ब का प्रयोग किया जाता है। ये देखो, ये कुछ इस तरह के बल्ब होते हैं ना, जिसमें इसे एलईडी बोला जाता है, ये सीएफएल और ये साधारण बल्ब। तो सबसे पहले आपको ये जानना है कि आपके घरों में इन तीनों में से कौन से का प्रयोग करते हो। फिर हम इनका प्रयोग करके बिजली की बचत कैसे करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले ये जानना है कि ये छः वोट बिजली खर्च करता है और ये पंद्रह वोट और ये पैंतालीस वोट बिजली खर्च करता है। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि हमें कौन सा बल्ब लगाना चाहिए। तो एलईडी बल्ब के प्रयोग से बिजली की बचत की जा सकती है, क्योंकि इसका प्रयोग करने से सबसे कम वोट बिजली खर्च होती है। भाषा की बात, शिष्ट अशिष्ट भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो इन दोनों का अर्थ अलग-अलग है ना। ऊपर दिए गए वाक्यों में शिष्ट और अशिष्ट एक दूसरे का उल्टा अर्थ देते हैं। शिष्ट का अर्थ है अच्छा व्यवहार और अशिष्ट का बिल्कुल इससे उल्टा खराब व्यवहार। इस प्रकार नीचे दिए गए शब्दों के उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखें, जैसे इन्हें हम विलोम शब्द भी कह सकते हो। जैसे स्वच्छ का उल्टा क्या होगा? दूषित। दुरुपयोग का उल्टा उपयोग। सुख, दुख, सभ्य, असभ्य, आदर, निरादर। शिष्टाचार यानी अच्छा आचरण का पालन करने वाले को शिष्टाचारी कहते हैं। नीचे दिए गए वाक्यांशों के लिए एक एक शब्द लिखें। ये पूरा एक वाक्यांश है तो इसके लिए एक शब्द लिखना है। जैसे ईमानदारी से काम करने वाला ईमानदार, दूसरों पर उपकार करने वाला परोपकारी, सदा सच बोलने वाला सत्यवादी, कम बोलने वाला मितभाषी, बहुत अधिक बोलने वाला अधिवक्ता, साथ पढ़ने वाला सहपाठी, साथ काम करने वाला सहकर्मी। पाठ में नागरिक शब्द का प्रयोग हुआ है जो नगर के साथ इक लगने से बना है। आप भी इक लगाकर नए शब्द बनाइए। तो किसी भी शब्द में आप इक लगाओगे तो ये इक क्या है? इक प्रत्यय है। तो इक प्रत्यय लगने से नया शब्द बनता है। जैसे नगर शब्द में हमने इक जोड़ा तो बना नागरिक। वैसे ही वर्ष प्लस इक, वर्ष में इक प्रत्यय जोड़ने से बना वार्षिक। समाज प्लस इक सामाजिक।
दिन प्लस इक दैनिक, व्यवहार प्लस इक व्यवहारिक, इतिहास प्लस इक ऐतिहासिक, विज्ञान प्लस इक वैज्ञानिक। ऐसे ही आप और शब्द लिखो और उनमें एक प्रत्यय लगाकर मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। पढ़ें, समझें और लिखें। मेरा प्रयोग होता है, ये बात कौन कह रहा है? मोबाइल। तो इसका प्रयोग किसके लिए होता है? संदेश भेजने के लिए, समय व तिथि देखने के लिए, गणना करने के लिए। और ये कौन है? कंप्यूटर। तो इसका प्रयोग हम पढ़ाई करने के लिए करते हैं, इंटरनेट इस्तेमाल के लिए, डाटा भेजने या पाने के लिए। छोटे गोले के अंदर एक शब्द दिया गया है, विद्यालय। अन्य बॉक्स में उससे संबंधित चीजों के नाम लिखें। जैसे उदाहरण के लिए ये विद्यालय है, तो विद्यालय में क्या-क्या होता है? अध्यापक, विद्यार्थी, मेज, कुर्सी, चौक। तो ऐसे ही अस्पताल में क्या-क्या होगा सोचो और लिखो। जैसे डॉक्टर, नर्स, दवाई, मरीज, टीका। और रेलवे स्टेशन पर क्या-क्या होता है? रेल, टिकट खिड़की, यात्री, प्लेटफॉर्म, टीटी। आइए शब्दों के अर्थ जानें। ये आपकी अभ्यास पुस्तिका में दिए गए शब्द हैं, उनको एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। जैसे अपेक्षा, उम्मीद, अभिवादन, प्रणाम या नमस्कार, आचरण, व्यवहार, दुरुपयोग, गलत इस्तेमाल, निश्चय, पक्का इरादा, व्यस्त, कार्य में लगा हुआ, संकट, मुसीबत। इस पाठ को एक बार फिर से पढ़ें व समझें। जल की हर बूंद अमूल्य है, यानी बहुत कीमती है। उसके संरक्षण की आदत बनाएं। कचरे को कचरे के डिब्बे में ही फेंकें ताकि वो आसपास के जल स्रोतों को प्रदूषित ना करे। सुझावों व सुधारों के लिए कमेंट बॉक्स में लिखें। अगर हमारे वीडियो बन ही रहे हैं आपके फेवरेट, तो फिर क्यों ना करें इनको लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड। हमें और बेहतर बनाने के लिए आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।